क्या आप इना सोप यूज करते हैं तो आपको तो पता होगा के सारे सोप से फैदा क्या-क्या होते हैं क्या नहीं पता कोई बात नहीं आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा के सारे सोप से फैदा क्या-क्या होता है आरसीम बिनस के यह जो ब्रांड है ENA, इसमें A8 सोप हैं, आरसीम जैसमीन बाथ सोप, नीम बाथ सोप, एनना एंटी बेक्टेरिया सोप, इनना फलोरल बाथ सोप, आरसीम नीम बाथ सोप, हल्दी एंड चंदन सोप, बाटर मिलन एंड मिन्ड सोप, लाइम एंड लेमन गरास इस सारे सोप से फैदा क्या क्या होते हैं हमारे सरीर के लिए सारे सोप कितना यूजफुल है तो अचा के लिए कितना लभायक है और इसमें कितना परसेंट टी एफ हम होती है इनना सोप से रिलेटेड हर एक जनकारी इस विडियो में जानेंगे नमबर वन आर्सियम जैसमीन बाद सोप सो ग्राम इस साबुन से क्या फैदे हैं इस साबुन के बात करें तो यह साबुन हर अशनान के बाद मुलायम और एक अनूठी सुगंधी तवचा देता है इस साबुन में गिलस्रीन मिला होता है अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यह गिलस्रीन क्या होता है आप ज्यांते समझेगा गिलस्रीन दरसल एक सुगर और अलकोहल का कार्मिन कंपाउंड होता है इसमें गंधिन रंगिन और थोड़ा मिठा स्वादवाला एक तरल पदार्थ होता है हर एक साबुन चीप-चीपा इसलिए होता है क्योंकि इसमें करता है जो आपके नहाने के अनुभव को बेहतर बनाने के लिए सम्रीद मलाईदार और मुलायम जहाग उत्पन करता है यह सिर्फ एक वर्ध होने से गंद की पसीने के कारण बनने वाले नम को हटाने में मदद करता ही है और यह तोचा के लिए गहरे कलिंजर के रूप में भ महसूस कराता है इसमें असमिरीद और मलाईदार जहाग परदान करने के लिए चीहत्तर प्रशेंट टी एफ होती है गंद की की टानों को असानी से हटाता है और यह साबून उप्योग करने के बाद तोचा नरम और कोमल महसूस करती है सेकेंड नीम बात सोप 38 ग्राम यह भ प्राक्रितिक मौाचर के रूप में जाना जाता है और अपने प्राक्रितिक तेलों के कारण यह तोचा को खराब नहीं करता है और तोचा को मुलाईम और कोमल बनाता है इसमें भी 76% टी एफ होता है जो आपके नहाने के अनुभव को बहतर बनाने के लिए समरीद मलाईद और मुलाईम जाग उत्पन करता है और इतना ही नहीं जिवानों की टानों से बेहतर सुरचा परदान करती है और यह सावन बैक्टेरिया के खिलाप सुरचा कबज भी माना जा सकता है जो हर उप्यों के बाद आपकी तवचा को नर्हम और कॉमल महसूस कराता है नीम बात 138 ग्राम इसकी कुछ भी से स्ताएं गिलेसीन और नीम के तेल के साथ ताजा देखवाल परदान करता है आपके परिवार को बिमारी पैदा करने वाले किटानों से दूर रखने के लिए एक ढ़ाल के रूप में कार्ज करता है इसमें समरीद और मलाईदार जाग परदान करने के लिए 73% TFM होता है अत्रिक्त स्वच्छा के लिए इसमें नीम के गुन सामिल है थर्ड इना एंटी बेक्टेरियल 140 ग्राम हालंकि यह भी सबका पसंदिदा साबून है यह साबून आपके परिवार को एक जिवानु परदान करने और कई बिमारी पैदा करने वाले किटान को कम करने में बहुत मदलगार होता है और तवाचा को मुलायम और कोमल बनाता है और इसमें एक खास बात यह है कि इना इंटी बेक्टेरिया सोब इससे बनस्पति तेल से तियार किया जाता है इसमें भी सेम गुन समरीद मलाईदार और नरम जाग पैदा करता है यह साबू के बाद आपकी तवाचा को नरम और कोमल महसूस कराने के लिए इना एंटी बेक्टेरियल सावुन को उप्योग करना आवास्यक है इना एंटी बेक्टेरियल सोब चालिस ग्राम इसकी कुछ भी सिस्ताएं जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं गिलरसीन और प्राक्रितिक यह भी सावुन हर असनान के बाद मुलायम और अनुठी सुगंधी तवचा इसमें भी थोड़ा गिलेशन की मात्रा जो एक प्राक्रितिक मुआशर के रूप में जाना जाता है यह रुखपन को कम करने में बहुत मदगार है और तवचा को मुलायम और कोमल बनाता है और सा इसका कुछ भी स्थाएं आप यहां पर देख सकते हैं आपकी तवचा को नमी युक्त और हाड़ेट रखने के लिए गिलेशन की मिस्रण के साथ ताजगी भरी देखवर परदान करता है उप्योग के बाद तवचा को मुलायम और अनुठे सुगंधित मसुष कराता है इस इस सावन में एंटी मैक्रोबियल और एंटी अक्षियोग के बाद हमारी तवचा को नरम और कोमल महसूस होती है इस सावन में एंटी मैक्रोबियल और एंटी अक्षियोग गुन होते हैं यह सावन तवचा को पोशन और चमक परदान करने में मदद करती है इसमें समरीद और मलाईदार जहाग परदान करने के लिए 76% टी एफेम होता है हल्दी और चंदन का सयोजन सुवस्त गवरी रंगत और युवा देखने वाली तवचा परदान करता है इस सोप में सारे मिसेस नाये हैं नेक्ष्ट सेवन्थ बाटर मिलेन एंड मिंड सोप 75 ग्राम इसमें में तोल और तारबुज के अर की मातरा होती है इसमें समरीद और मलाइदार जाग परदान करने के लिए इसमें भी 76 परदान के लिए उपयोग के बाद सुखापन का को निसान नहीं छोड़ता उपयोग के बाद तवचा मुलायम कोमल परकासित करती है लास्ट लाइम एन लेमन ग्रास सोप 75 ग्राम इस सामुन में भी अत्रीक लाप के लिए 100% बर्नसपति तेल से बनाया गया है ताजा निम्वोग के सुखन ताजगी का हिसास परदान करती है परते कुपियोग के बाद तवचा को कोमल और दोस रहित बनाता है इसमें समरीद और मलायदार जाग परदान करने के लिए इसमें भी 76% TFM होता है एक कुछ भी सेस्ताएं हैं और इसमें बहुत सारे गुन पाय जाते हैं तो फ्रेंट्स एरहा इना ब्रान का आर्ट सावन का गुन और भी सेस्ताएं जैसे कि अभी अपने देखा तो फ्रेंट्स आपको जनकारी कैसा लगा कमें सेक्में जरूरता हैं और हाँ आगर आप इस चैनल पर नए है तो जोनको सब्साइब जरू कर लें ताकि आर्ट सीम बिन जूरी नियू अपटेट आप सोगी को मिलता रहे तो फ्रेंट्स इसके साथ इस विए उकांत करता हूं और फिलेंग इनोरी के साथ तब तक जरूर्शम दोस्तों